नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों आज बात करेंगे आज के बाजार की कि आज के मार्केट में क्यों फॉल देखने को मिला। हालांकि अगर आप देखेंगे तो कल रात को आपको गाइड किया गया था कि मार्केट में पैनिक आएगा और वहां पे दो बड़े अलर्ट आपको दिए गए थे। अगर आप देखेंगे जाके वीडियो तो आपको बताया गया था दो बड़े अलर्ट हैं जिससे मार्केट पैनिक में आ रहा है। सेकेंड इंपॉर्टेंट अपडेट आई थी रात को जब आईएमएफ की तरफ से एक बड़ा स्टेटमेंट आया था कि आईएमएफ ने खुद देखिएगा, आईएमएफ की तरफ से देखिएगा एक स्टेटमेंट आया था और मैंने अपडेट भी किया गया था कि वहाँ पे जो इन्फ्लेशन का कंसर्न है, जैसा माना जा रहा है, जैसा एक्सपेक्ट कर रहा है यूएस का सेंट्रल बैंक, उससे काफ़ी ज़्यादा हाई हो सकता है। उसके बाद आपको देखिएगा ये डर देखने को मिला और मार्केट में आज आपको देखने को मिला डाउनफॉल। इसके अलावा क्या रीज़न था? इसके अलावा एक बेसिक रीज़न ये होता है, क्योंकि आपको पता ही है कि फ्राइडे होता है और फ्राइडे को जितनी भी तेज़ी होती है लोग क्या करते हैं, उसको छोड़ के चले जाते हैं, क्योंकि सब जानते हैं कि सैटरडे संडे में बहुत बड़े-बड़े अपडेट देखने को मिलते हैं। तो उस पर्टिकुलर ड्यूरेशन में दो दिन तीन दिन का कोई रिस्क नहीं लेना चाहता और वो डे टू डे वर्क करना चाहता है, इसलिए भी पोजीशन थोड़ा सा प्रेशर में आ जाती है। तो बेसिकली ये छोटे-छोटे पॉइंट्स तो आपको पता है, लेकिन इसके अलावा कौन-कौन से ऐसे रीज़न हैं जो लगातार मार्केट पे बने हुए हैं और जिसके कारण मार्केट सेल ऑन राइज है। लाइक देखिएगा अप ट्रेंड तो जाता है, आपको देखिएगा बिल्कुल आराम से नेक्स्ट वीक भी आपको एक शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी, नेक्स्ट वीक भी मार्केट अप ट्रेंड में जाएगा, एक बार शॉर्ट कवरिंग देगा, बट स्टिल उसके बाद फिर से सेल ऑफ देखने को मिलेगा। तो इसके पीछे के की फैक्टर आपको देखिएगा नोटेड डाउन कर लेने, जो कि अभी एक महीना तो ये बने रहेंगे। तो जो की फैक्टर हैं वो आपको पता होना चाहिए कि क्यों सेल ऑफ आपको बार-बार देखने को मिल रहा है। और अगर आप देखेंगे तो फाइव मिनट्स में जैसे ही ओपनिंग हुई थी मार्केट की, वहां पे 2.5 लाख देखिएगा करोड़ ग्लोबली चले गए थे पहले फॉल में, जैसे कि कल आपको यूएस मार्केट में देखने को मिला था जहां पे 600 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली थी। इसका अपडेट भी हमने रात के दो बजे टेलीग्राम पे किया था, अगर आपने नहीं देखा तो जाके चेकआउट करिएगा। रात के दो बजे भी हम अपडेट करते रहते हैं कि कल मार्केट में कितना बड़ा सेल ऑफ देखने को मिलेगा। अब पहला देखिएगा जो कंसर्न आ रहा है वो आ रहा है इन्फ्लेशन नंबर। आज रात को इन्फ्लेशन नंबर देखने को मिलेंगे यूएस में, उसके बाद ही नेक्स्ट वीक की पूरी स्ट्रैटेजी तैयार करी जाएगी। और इसको देखते हुए लाइक बहुत सारी इन्फ्लेशन पे बातें होती रहती हैं। अगर आप देखेंगे यूएस इन्फ्लेशन पे कुछ बातें ज़्यादा होती हैं। यूएस में पैनिक इसलिए भी बना हुआ है क्योंकि क्रूड ऑयल के प्राइस कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं। तो जब तक आपको एनर्जी के प्राइसेस में कमी नहीं देखने को मिलेगी तब तक आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि यूरोपियन मार्केट में इन्फ्लेशन अभी कंट्रोल में आएगा, क्योंकि वहाँ पे डिमांड की कमी नहीं है। वहाँ पे लोगों के पास पैसा ज़्यादा है तो वो डिमांड लगातार करते रहेंगे और डिमांड को कम करने के लिए इनको लिक्विडिटी को कम करना पड़ेगा। दूसरा सबसे बड़ा रीज़न है सप्लाई डिसरप्शन। आपको भी पता ही इस पर्टिकुलर वॉर के बाद केवल एनर्जी की ही सप्लाई डिस्टर्ब नहीं हुई है, इंटरनेशनल मार्केट में अगर आप देखेंगे एग्री के कई सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो शॉर्टेज में आ गए हैं, जिससे देखिएगा सीपीआई लगातार बढ़ता चला जा रहा है। जो एक कहते हैं ना बेसिक होम नीड एसेंशियल्स हैं, जो होम नीड एसेंशियल हैं उसके प्राइसेस बढ़ते चले जा रहे हैं और डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है, तो इसीलिए प्राइस क्या हो रहे हैं, लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। तो इसका भी प्रेशर बना हुआ है, क्योंकि चाइना भी परेशान है, रशिया भी परेशान है, बिग कंट्रीज परेशान है। अगर बिग कंट्रीज परेशान रहेंगे और इंडिया ने भी देखिएगा कई सारे एक्सपोर्ट पे बैन कर दिया है, तो आप समझ सकते हैं सप्लाई का कहीं ना कहीं अभी भी कंसर्न बना हुआ है। और आपको बताया गया था कल रात में भी कि रिसेशन, ये माना जाता है कि अगर दो जीडीपी डेटा किसी भी कंट्री के ख़राब आ जाते हैं तो माना जाता है रिसेशन ट्रेजेक्टरी में वो आ जाती है। तो अगर एक दो डेटा और ख़राब आ जाते हैं यूएस के, तो वहाँ पे मंदी 2000 मंदी वाले हालात समथिंग आपको बताया था कल रात में कंसर्न, वो भी बना हुआ है। तो ये सारे इंपैक्ट कब देखने को मिले, लगातार एक एक करके कल से परसों से कल तक देखिएगा सारे स्टेटमेंट आए थे जिसका इंपैक्ट आपको देखने को मिला था। कल शॉर्ट कवर हुए थे, आपको पता है न्यू एक्सपायरी के लिए, और आपको पता है जो भी तेजी बनाई गई थी वो आपको पता है कि यहाँ पे फ्राइडे को ले जाके नहीं लाई जाएगी, क्योंकि आपको पता है सैटरडे संडे को कई सारी अनसर्टेनिटी आ सकती हैं, तो वहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। फिर मैंने आपको बताया था कि इन्फ्लेशन कंट्रोल इंडिया में कब तक नहीं होगा। आरबीआई ने क्या कहा, आरबीआई ने कहा था जब तक हमारी करेंसी, जो कि देखिएगा लगातार हिट कर रही है, लगातार क्या कर रही है, अगर आप देखेंगे तो वीकनेस शो कर रही है, और अगर हमारी करेंसी लगातार डेप्रिशिएट होती रहती है, लगातार गिरती रहती है, तो आपको भी पता है कि अभी फिर वो मार्केट के लिए कोई भी अच्छी चीज़ नहीं होगी। तो यहाँ पे रुपए देखिएगा करेंसी, रिसेशन, आईएमएफ और बहुत सारी चीज़ें थी जो आपको बताई गई। और ऑयल के प्राइस देखिएगा एक दो परसेंट भी नहीं गिर रहे हैं, लाइक स्टिक हैं एक जगह पे। जब तक ये डाउन नहीं होंगे तो आपको पता है जब ये डाउन होंगे, जब ये डाउन होंगे तो उसके बाद आपको पता है कि वहां से शॉर्ट कवरिंग भी आपको देखने को मिलेगी। तो टाइम टू टाइम मार्केट अभी वोलाटाइल रहेगा, चूंकि कई सारे प्रेशर हैं। टाइम टू टाइम देखिएगा पॉजिटिव अपडेट भी आएंगी, जैसे पॉजिटिव अपडेट सर्कुलेट होंगी मार्केट शॉर्ट कवरिंग देगा। लेकिन अगर आप देखेंगे अल्टीमेटली अभी जो सिचुएशन है, अभी जो पैनिक है, वो अभी थोड़ा सा शॉर्ट टर्म में थोड़ा निगेटिव है, क्योंकि आपको भी पता है कि ये ऐसे फिगर्स हैं, ये ऐसे पर्टिकुलर डेटा है जो इतनी जल्दी नॉर्मलाइज नहीं होंगे। सबसे पहला जो डेटा देखिएगा नॉर्मलाइज हो सकता है वो ऑयल का। अगर ऑयल की तरफ से कोई भी बड़ी अपडेट आ जाए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि रशिया ने मना कर दिया है, रशिया ने मना कर दिया कि उनके पास सप्लाई कम है, डिमांड ज़्यादा है, तो इंडिया को जो सस्ता ऑयल मिल रहा था ये भी एक पैनिक बना था, कल रात को उन्होंने डिस्कस करा था इसके बारे में। तो जब ऑयल की तरफ से देखिएगा एक डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा, तब आपका देखिएगा रुपया भी सुधरेगा, इन्फ्लेशन भी सुधरेगा, सप्लाई डिसरप्शन भी सुधरेगा, तब आपको शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी। तो जितने लोग भी आज पूछ रहे थे कि क्या बेसिकली कौन सी पर्टिकुलर अपडेट थी जिसके कारण एग्जैक्टली मार्केट गिरा, तो ये कॉम्बिनेशन ऑफ अपडेट कल रात में ही आई थी और कॉम्बिनेशन ऑफ अपडेट के कारण ही मार्केट में इतना प्रेशर बना। और आपको पता था कि फ्राइडे था तो मैक्सिमम लोग अपनी पोजीशंस को होल्ड नहीं करेंगे, सैटरडे संडे को वो क्या करेंगे, पोजीशंस लेके चले जाएंगे। तो ये अपडेट्स थी जिसके कारण आज मार्केट गिरा था। फर्दर जो भी अपडेट आएगी, अभी देखिएगा जब इन्फ्लेशन का डेटा आएगा तो लेट्स सी कि किस तरीके से अमेरिका का मार्केट वहां पे रिएक्ट करता है और उसी हिसाब से मंडे के लिए एक ट्रेजेक्ट्री बनेगी जो मैं आपको गाइड करूंगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.